नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
मेरी सरकार गिराने की हो रही साजिश, Cm Hemant. Jharkhand के मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने शनिवार को कहा है कि राज्य में 2019 में Jharkhand मुक्ति मोर्चा की सरकार के गठन के बाद से ही विपक्ष उनकी सरकार को गिराने की साजिश रच रहा है। Hemant सोरेन ने 5 सितंबर को डुमरी विधानसभा सीट के लिए होने वाले उपचुनाव के लिए सत्तारूढ़ Jharkhand मुक्ति मोर्चा के उम्मीदवार बेबी देवी के लिए प्रचार के दौरान बोकारो जिला के चंद्रपुरा ब्लॉक के अंतर्गत तेलो गांव के कोचाटांड मैदान में एक रैली को संबोधित करते हुए यह बातें कही है। Hemant सोरेन ने भाजपा पर परोक्ष रूप से हमला बोलते हुए कहा, विपक्ष राज्य सरकार को सुचारू रूप से काम करने से रोकने के लिए बाध्यताएं पैदा कर रहा है। कभी वे विधायकों की खरीद फरोख्त की खबर लाते हैं तो कभी सीबीआई और ईडी की छापेमारी के जरिए लोगों को गुमराह करते हैं ताकि सरकार अपना काम न कर सके। ऐसी परिस्थितियों के बावजूद राज्य सरकार लोगों के कल्याण के लिए अच्छा प्रदर्शन कर रही है। सोरेन ने भाजपा का नाम लिए बिना विपक्ष पर 1932 की खतियान आधारित अधिवास नीति और अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए 27 प्रतिशत आरक्षण को लागू करने में राजनीतिक बाधाएं पैदा करने का भी आरोप लगाया है। राष्ट्रपति के हाथों सम्मानित होंगे Jharkhand के दो शिक्षक। Jharkhand के दो शिक्षकों को राष्ट्रीय पुरस्कार मिलेगा। इनमें चतरा के मध्य विद्यालय दीवान खाना के प्रभारी प्रधानाध्यापक एजाजुल हक तथा सैनिक स्कूल तिलैया के शिक्षक मनोरंजन पाठक शामिल हैं। एजाजुल का चयन राज्य सरकार के विद्यालयों के कोटे से हुआ है, जबकि पाठक का चयन सैनिक स्कूल कोटे से हुआ है। बता दें, केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय ने इस पुरस्कार के लिए कुल 50 शिक्षकों का चयन किया है, जिनमें दो Jharkhand के हैं। पंचायत सचिवालय स्वयंसेवकों को सीएम आवास घेरने से रोका। राज्य भर से आए Jharkhand पंचायत सचिवालय स्वयंसेवक संघ के सदस्यों ने शनिवार को राजभवन के पास विरोध प्रदर्शन किया। पिछले 50 दिन से आंदोलनरत संगठन के प्रतिनिधियों ने सेवा अस्थायीकरण, नियमित मानदेय लागू करने व समायोजन की मांग की है। यह भी कहा गया है कि जब तक सीएम से वार्ता नहीं होगी आंदोलन जारी रहेगा। बता दें, सीएम आवास घेरने निकले तो पुलिस ने उन्हें रोका। इससे पहले पंचायत सचिवालय स्वयंसेवक मोराबादी मैदान में एकत्र भी हुए। सभी यहां से मुख्यमंत्री आवास का घेराव करने के लिए रवाना हुए तो पुलिस बल ने मैदान में ही रोक लिया। इसी बीच प्रदर्शनकारियों ने बैरिकेडिंग भी पार करने की कोशिश की, लेकिन पुलिस के आगे इनकी एक न चली। हालांकि प्रदर्शनकारियों को राजभवन के पास धरना स्थल तक जाने की अनुमति दी गई है।
पारा शिक्षक नियुक्ति नियमावली मामले में राज्य सरकार के साथ साथ जेएसएससी को नोटिस। Jharkhand हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस संजय मिश्र व जस्टिस आनंद सेन की खंडपीठ में सहायक आचार्य नियुक्ति नियमावली में पारा शिक्षकों को 50 प्रतिशत आरक्षण देने को लेकर दाखिल चुनौती याचिका पर सुनवाई हुई। मामले में कोर्ट ने राज्य सरकार व Jharkhand staff selection commission JSSC को नोटिस जारी कर जवाब मांगा है। अगली सुनवाई 31 अगस्त को होगी। सहायक आचार्य नियुक्ति के लिए जेएसएससी ने विज्ञापन जारी किया है। नियुक्ति के लिए सरकार ने नई नियमावली बनाई है। इसे सहायक आचार्य नियुक्ति नियमावली 2023 कहते हैं। इसमें अब केवल पारा शिक्षकों को ही सहायक आचार्य नियुक्ति में पचास फ़ीसदी आरक्षण देने का प्रावधान है। इस दायरे में वो कर्मचारी नहीं आते जो संविदा पर शिक्षा विभाग में काम कर रहे हैं। दायर याचिका के मुताबिक जब सहायक आचार्य नियुक्ति नियमावली 2022 लागू हुई, तब केवल पारा शिक्षकों का आरक्षण न देकर इस दायरे में वैसे सभी कर्मचारी आते थे जो ऐप खोले संविदा पर काम कर रहे थे। इसी मामले को लेकर हाई कोर्ट का रुख किया है। मामले में जेएसएससी को भी प्रतिवादी बनाया गया है। संस्थाओं का दुरुपयोग कर मुझे प्रचार से रोक रही भाजपा, Hemant. मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने कहा है कि जब से हमारी सरकार बनी है तभी से भाजपा समेत विपक्ष के लोग साजिश रच सरकार गिराने और अस्थिर करने में लगे हुए हैं। कभी विधायक खरीद फरोख्त करते हैं तो कभी विधायकों की सदस्यता छीनने में लगे रहते हैं। अब जब डुमरी में उपचुनाव हो रहा है तो सरकारी संस्थाओं का दुरुपयोग कर मुझे चुनाव प्रचार में रोक लगाने में लगे हैं। मुख्यमंत्री शनिवार को चंद्रपुरा के तेलों में आयोजित चुनावी सभा को संबोधित कर रहे थे। इसी दौरान उन्होंने इंडिया के उम्मीदवार मंत्री बेबी देवी के पक्ष में मतदान की अपील की है। मुख्यमंत्री ने महिलाओं से कहा है कि चूल्हा प्रमुख के नाम पर जो लिफाफा मिल रहा है उसे रख ले। हम लोग विधायक के लिए नहीं, मंत्री के लिए वोट मांग रहे हैं। सीक्रेट हार्ट की छत से कूदने वाली छात्रा की हालात नाजुक। सीक्रेट हार्ट स्कूल की तीसरी मंजिल से कूदकर शुक्रवार को जान देने की कोशिश करने वाली छात्रा के हालात दूसरे दिन भी नाजुक बनी हुई है। शनिवार को पारस अस्पताल में उसका ऑपरेशन किया गया। इसके बाद उसे आईसीयू में शिफ्ट किया गया है। चिकित्सकों के अनुसार छात्रा के लिए अगले दो तीन दिन काफ़ी अहम है। इधर पुलिस पूरे मामले की तहकीकात में जुट गई है। पुलिस ने स्कूल में लगे सीसीटीवी का फुटेज भी लिया है। पुलिस ने परिजनों व स्कूल प्रबंधक से पूछताछ की है। बता दें, स्कूल की प्राचार्य सिस्टर जोसफिन खाखा ने बताया है कि इन दिनों ऊपर के तले पर मरम्मत कार्य चल रहा है, इसीलिए रास्ते में रस्सी लगा दी गई है ताकि कोई उधर न जाए। जिन शिक्षिका की कक्षा नहीं होती उनकी ड्यूटी वहां लगाई जाती है ताकि मॉनिटरिंग होती रहे।
Jharkhand के स्कूली बच्चे एलईडी बल्ब बनाएंगे। Jharkhand के सरकारी स्कूलों के बच्चे एलईडी बल्ब बनाएंगे। बल्ब बनाने से जहां उनका हुनर निखारा जाएगा, वहीं उन बच्चों को कमाई का एक जरिया भी उपलब्ध कराया जाएगा। स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग इसकी तैयारी कर रहा है। राज्य में बोकारो के प्लस टू हाई स्कूल दातू के छात्र 2020 से ही एलईडी बल्ब बना रहे हैं। वहीं इस योजना को राज्य के अन्य जिलों व स्कूलों में लागू करने की तैयारी है। इसके लिए वोकेशनल के छात्रों को प्रशिक्षित किया जाएगा। बता दें, नौवीं से बारहवीं तक के छात्रों को इसके लिए प्रशिक्षित किया जाएगा। बच्चों द्वारा तैयार बल्ब की आपूर्ति राज्य के स्कूलों में की जाएगी। वर्तमान में बोकारो जिले के प्लस टू हाई स्कूल दातू को जिले के स्कूलों में बल्ब की आपूर्ति करने की जिम्मेदारी दी जा रही है। Jharkhand में मानसून कमजोर, कुछ इलाकों में बारिश संभव। Jharkhand में मानसून कमजोर हो गया है। यह हालात अगले चार दिन तक रहने वाला है। इसके चलते राज्य में बारिश की कमी और बढ़ने की आशंका है। इससे खेती पर बुरा प्रभाव पड़ने के आसार हैं। मौसम विभाग का कहना है कि अगले 24 घंटे में पलामू प्रमंडल को छोड़कर पूरे राज्य में कहीं-कहीं हल्की बारिश हो सकती है। मौसम विभाग के अनुसार टर्फ Jharkhand से उत्तर की ओर बिहार से होकर गुजर रहा है। यह गोरखपुर, पटना, बांकुड़ा, दीघा होते हुए दक्षिण में मध्य खाड़ी तक स्थित है। इसी कारण बंगाल से सटे Jharkhand के जिलों में कहीं-कहीं बारिश होने का पूर्वानुमान है। Jharkhand में तेजी से पांव पसार रहा डेंगू। Jharkhand में मच्छर जनित बीमारी डेंगू तेजी से अपना पांव पसार रहा है। स्वास्थ्य विभाग के ताजा आंकड़ों की माने तो राज्य में अभी तक डेंगू की चपेट में तीन सौ छप्पन लोग आ चुके हैं। सबसे ज्यादा पूर्वी सिंहभूम में दो सौ बासठ लोगों को डेंगू हो चुका है। वहीं Ranchi के 22 लोगों में डेंगू की पुष्टि हो चुकी है। हालांकि कई पीड़ितों का इलाज निजी अस्पताल में किया गया, जिनका रिकॉर्ड स्वास्थ्य विभाग के पास नहीं है। निजी अस्पताल से इलाज कराने के बाद लोग स्वस्थ होकर घर चले जाते हैं, लेकिन उनका आंकड़ा अस्पताल द्वारा विभाग को नहीं दिया जाता। ऐसे में आंकड़ा बढ़ सकता है। जगुआर के दो जवानों के शहीद होने की घटना में शामिल दो माओवादी गिरफ्तार। Jharkhand जगुआर के दो जवानों के शहीद होने की घटना में शामिल दो माओवादियों को पुलिस ने गिरफ्तार किया है। एसपी आशुतोष शेखर को मिली गुप्त सूचना के आधार पर पुलिस की टीम ने कार्रवाई की है। इस दौरान जिले के टोंटो थाना क्षेत्र के तुम्बाहाका गांव में छापेमारी कर दोनों माओवादी गिरफ्तार किया गया। गिरफ्तार हुए माओवादी में राजा हेम्ब्रम और पांडु पूर्ति शामिल हैं। दोनों ने इस घटना में अपनी संलिप्तता स्वीकार कर ली है। बता दें कि पांडु पूर्ति का भाई भी माओवादी दस्ते का सदस्य है। गोड्डा में दिन दहाड़े लाखों के जेवरात की लूट। महागामा बाजार के केसरी मोहल्ला स्थित सोना चांदी की दुकान में दोपहर करीब एक बजे आधा दर्जन नकाबपोश व हेलमेट पहने अपराधियों ने दिन दहाड़े हथियार के बल पर लूट की घटना को अंजाम दिया है। इस दौरान लाखों के जेवरात लूट लिए गए। अपराधियों ने दुकान में मौजूद व्यवसायी अजय जायसवाल को हथियार के बल पर अपने कब्जे में ले लिया। इस दौरान लूटपाट का विरोध करने पर डकैतों ने व्यवसायी के एक अन्य पुत्र संजय जायसवाल को बंदूक की पट से मारकर घायल कर दिया।
एक अपराधी अरेस्ट किया गया। इधर मेहरम्मा थाना के भुसका गांव के पास भाग रहे अपराधियों का पीछा कर रही पुलिस व ग्रामीणों के भय से एक अज्ञात अपराधी ने पास के नहर में कूदकर अपनी जान दे दी है। Jharkhand के 1100 जगहों पर खोले जाएंगे पेट्रोल पंप। केंद्र सरकार पूरे देश में अड़तालीस हजार नए पेट्रोल पंप खोलेगी। Jharkhand में सड़कों की जाल बिछाई गई है। वाहन चालकों को ईंधन के लिए परेशानी नहीं हो, इसके लिए राज्य में 1100 जगहों पर पेट्रोल पंप खोले जाएंगे। उक्त बातें केंद्रीय श्रम राज्य मंत्री रामेश्वर तेली ने शुक्रवार को हिनू स्थित भविष्य निधि कार्यालय में कही है। उन्होंने कहा है कि केंद्र सरकार ने असंगठित श्रमिकों के लिए ई श्रम कार्ड योजना शुरू की है। पूरे देश में अड़तीस करोड़ असंगठित श्रमिकों को इस योजना से जोड़ने का लक्ष्य रखा गया। अभी तक उनतीस करोड़ लोगों को इस योजना से जोड़ा गया। Jharkhand में भी एक करोड़ लोगों को इस श्रम योजना से जोड़ने का लक्ष्य है, जिसमें बानवे लाख लोगों को अभी तक जोड़ा गया। उन्होंने कहा है कि ई श्रम कार्ड बनाने के लिए तीन चीजों की आवश्यकता है: आधार कार्ड, दूरभाष संख्या और बैंक अकाउंट। श्रमिक कहीं भी सीजीएस सेंटर में यह कार्ड बनवा सकते हैं। एसीबी ने रघुवर सरकार के पांच पूर्व मंत्रियों की संपत्ति की शुरू की जांच। रघुवर सरकार के पांच पूर्व मंत्रियों की संपत्ति की जांच के लिए एसीबी ने पीई दर्ज कर मामले की जांच शुरू कर दी है। इसके लिए एसीबी मुख्यालय स्तर से एक टीम का गठन किया गया, जिनके खिलाफ एसीबी ने मामले दर्ज किया है। उनमें रणधीर सिंह, अमर कुमार बाउरी, नीलकंठ सिंह मुंडा, नीरा यादव और लुइस मरांडी के नाम भी शामिल हैं। एसीबी ने यह कार्रवाई राज्य सरकार के निर्देश पर की है। एसीबी जल्द ही पूर्व मंत्रियों की संपत्ति के संबंध में साक्ष्य एकत्रित करने के लिए उन्हें नोटिस भेजकर पूछताछ के लिए बुला सकती है। जानकारी के अनुसार Jharkhand हाईकोर्ट में वर्ष 2020 में पंकज कुमार यादव बनाम Jharkhand राज्य एवं राज्य सरकार के पूर्व मंत्रियों को लेकर आय से अधिक संपत्ति मामले में जनहित याचिका दायर की गई थी। अवैध खनन मामले में सुनील यादव ईडी की विशेष अदालत में पेश। Jharkhand के साहेबगंज में 1000 करोड़ के अवैध खनन मामले में मनी लॉन्ड्रिंग के तहत अनुसंधान कर रही ईडी के फरार वारंटी सुनील यादव शनिवार को Ranchi के होटवार स्थित बिरसा मुंडा केंद्रीय कारागार में भेज दिया गया। ईडी कोर्ट से जारी गिरफ्तारी वारंट के आधार पर साहेबगंज पुलिस ने शुक्रवार की रात उसे गिरफ्तार किया था। शनिवार को साहेबगंज पुलिस उसे लेकर Ranchi पहुंची और ईडी की विशेष अदालत में उसे प्रस्तुत किया, जहां से कोर्ट के आदेश पर उसे न्यायिक हिरासत में भेज दिया गया। बता दें, अब ईडी उसे रिमांड पर लेकर पूछताछ करेगी। हालांकि ईडी के आधिकारिक सूत्रों की माने तो अगले हफ्ते ही सुनील यादव को रिमांड पर लेने के लिए ईडी कोर्ट से आग्रह करेगी। तब तक वह जेल में ही रहेगा। भारत में पहली बार जमशेदपुर में टाटा कंपनी करने जा रही हाइड्रोजन इंजन का निर्माण। सड़कों पर दौड़ने वाली वाहनों से होने वाले प्रदूषण भारत समेत पूरी दुनिया के लोगों के लिए चिंता का विषय बना हुआ है। बैटरी और सीएनजी के बाद अब हाइड्रोजन इंजन इसका बड़ा समाधान बनकर सामने आ रहा है। भारत में पहली बार जमशेदपुर में टाटा कंपनी हाइड्रोजन इंजन का निर्माण करने जा रही है।
प्लांट में आधारभूत संरचना निर्माण का काम शुरू कर दिया गया है। टाटा कमिंस ने पहले चरण में 5000 इंजन उत्पादन करने का लक्ष्य रखा है, जिसमें 1000 इंजन हाइड्रोजन व बैटरी युक्त प्रणाली पर आधारित होंगे। बता दें, हाइड्रोजन इंजन के निर्माण के लिए टाटा मोटर्स और कमिंस इंक यूएसए ने TCPL green energy solution private limited नामक एक ज्वाइंट वेंचर बनाया है। इस प्रोजेक्ट पर कंपनी ने पहले चरण में तीन सौ चौवन पॉइंट दो आठ करोड़ के निवेश का निर्णय लिया है। धन्यवाद।